बिसमिल्ला रह्मान रहिल्म वेलकम टुदा कुक विद नूरे असलाम अलेक्कम आज हम होम मेड आपको टू फ्लेवर्स में म्यूनिस की रेस्पीत बता रहे हैं एक हम बना रहे हैं यह तंदूरी म्यूनिस जो के बहुत ही जबरदस्त है आप चिकन तिक्का पीजा वगारा को लगा सकते हैं सेंड्विची वगारा में इसको ड्रेसिंग के तोर पर यूज कर सकते हैं और यह एक ग्रीन मयो स्पाइसी मयो बनाएंगे हम जो कि बहुत ही टेस्टी और यह दोनों बहुत ही आसान लोकडाउन स्पेशल म्यूनिस की रेस्पीज हैं जो कि आगे चलके र म्यूनिस की मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको दे जूँगी आप बजार का भी म्यूनिस ले सकते हैं प्लेन वाला म्यूनिस है और अब हम चिकन तिक का म्यूनिस जो बनाएंगे उसमें पहले आड़ करेंगे हाफ टी स्पून चिकन तिक का मसाला पाउडर बजार का किसी भी कंपनी का किसी भी आप ब्रैंड का ले सकते हैं और इसमें जाएगा साथ चिली सॉस चिली सॉस जो है यह आप स्पाइसी करने के लिए कम यह ज्यादा कर सकते हैं मैंने वन टेबल स्पून एड़ किया है half cup म्यूनीज में half teaspoon chicken tikka और two tablespoon tomato ketchup और one teaspoon जो है वो chili sauce डाली है हमने red chili sauce अच्छी तरह से mix कर देंगे आपने इसको इतना mix करना है कि जो chicken tikka का color है वो अच्छी तरह से म्यूनीज के अंदर रच बस जाए मैं इसमें थोड़ा सा orange food color जो है वो इसमें add करूंगी ताके इसका flavor भी अच्छा है और इसका color भी अच्छा है अब आज़ते हैं हम green sauce या green spicy मायों की तरफ तो उसके लिए हरी चटनी recently मैंने अभी आपको बनानी सिखाई थी धनिया पुदीना, अनारदना, हरी मिर्च और इमली का pulp डाल के उसको paste बनाया था तो उसको हम लेंगे 1 teaspoon जितना आप इसमें कम या ज्यादा कर सकते हैं अगर आपने हरी चटनी नहीं बनाई हुई तो आप धनिया पुदीना और एक हरी मिर्च पीस के तो उसका paste जो है वो इसमें add कर लीजिएगा इसमें हमने तकरीबन 1 tablespoon जितना जो है हरी मिर्च का और धनिया पुदीना का paste जो है वो add किया है इसमें और अच्छी तरह से मैं आप इसको mix करूंगी अभी ये देखें ये दोनों ही मियोनिस जो हैं बहुत ही जबरदस्त आपके ये बन जाते हैं और रमदान मुबारक के लिए आप make and इनको रमदान preparation के लिए बना के इनको आप safe कर सकते हैं तो एक महिने में ये इन्शालला बिलकुल भी खराब नहीं होंगे तो आप रमदान मुबारक से पहले बना के bottles में आप रख सकते हैं अब ये भी अच्छी तरह से मैंने मियोनिस जो है mix कर दिया है अब इसमें थोड़ा सा मैं यालो food color डालूँगी जो के इसका तंदूरी color जो है authentic लेकर आएगा ये देखें इसमे यालो food color मैंने just one pinch डाला है इसका color change करने के लिए ये optional है आप food color डाले या ना कर लेकिन ये restaurant style में food color से इसका flavor और उस पे कोई असर नहीं ह हो जाएगी जो के hotels बगरा में आपको मिलता है तंदूरी मायो तो दोनों म्योनी बहुत अबर्दस हमारे माशाला से त्यार हो गए है ये green chutney म्योनी जो है ये बी और green chutney वाला म्योनी इनके साथ इंशाला जल्दी सेंड़िची इसकी बहुत अबर्दस range में आपको बनाना स सिखाऊंगी मुक्ति तरह के club sandwich बनाएंगे हम प्राथा रोल्स बनाएंगे इनके साथ और इसके साथ साथ हम मुक्ति तरह की ये dips आपको मजीद भी बनाना सिखाएंगे तो जरूर आप हमारे channel को in touch रहिएगा अगर first time देख रहे हैं तो please subscribe कर लिएगा और bell icon को जरूर दब आपके बहुत काम आएंगे और आपको ये रेसिपी अगर पसंद आई है तो please इसको लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा अपनी दोस्तों के साथ family के साथ friends के साथ दौाओं में याद रखिएगा टेक कियर अला हाफिज